ये हैं मुकेश, बहुत देर से किसी सोच में डूबे हुए हैं सुकून भरी जिन्दगी मुझे मिलेगी सीनियर लिविंग होम में और ये क्या होता है? जिवन ना अंतीम तबक्कानी तेमनी इच्छा प्रमाणी जिव्वा मांगे छे साहीट वर्षनी वई वटावी चुकेला लोकोनी वरिस्ट नागरी को अथवा वडी लो कहवा मावे छे वर्ष उगनी सो पचासी तेमनी संख्या सत अतवती रही छे 2001 नी वस्ती गनतरी मुझब देश मां लगबग 7.6 करोड सिनियर सिटीजन हता जे वर्ष 2011 मां वधी ने 10.4 करोड थया United Nations Population Fund अनुसार वर्ष 2025 सुधी मां आँकडो वधी ने 70.3 करोड अने वर्ष 2050 सुधी मां लगबग 24 करोड थवानों अंदाज्श कुल वस्ती मां सिनियर सिटीजननों हिसो वर्ष 2015 मां आठ टकाथी वधी ने वर्ष 2050 मां उगणिस टकाथी जशे देश मा व्रुद्धों नी वतती संख्यानी ध्यान मा राखिने सिनियर लिविंग होम अत्वा रिटार्मेंट होम नो कंसेप्ट लावमावयो छे वर्ष 2000 पछी रिटार्मेंट होमें वेग पकड़यो छे मारकेट रिसर्च अन एडवाईजरी फर्म मोडर इंटेलेजन्स सीनी एक स्टड़ी प्रमाणे वर्थमान वर्ष 2030 मां सीनियर लिविंग होम सी मारकेट साइस दस बिलियर डॉलर छे देश में सीनियर लिविंग की जरूरत कई कारों से बढ़ती जा रहे हैं सबसे पहले अपने देश में एक एजिंग पॉपुलेशन का बढ़त सीनियर के पास और उनकी चेंजिंग लाइफस्टाइल और इंडिपेंडेंट लिविंग का रिक्वार्मेंट कुछ ने यह भी बोला कि मैंने सीनियर लिविंग अपने बच्चों के लिए लिया कि मेरे बच्चे जो दूर हैं वो मेंटली कमफर्टबल फील करें कि हमारे मादर फादर बहुत सेफ, सिक्योर और खुशाल एंवर्मेंट रेगिलर हाउसिंग इलेके सामाने लुको माथे बांधवा मावेला घरो शेहनी मध्यमा होई छें जरे वलस्ट लुको माथे बांधवा मावेला सिनिया लिविंग होम, पॉपिलेशन अने ट्राफिक थी दूर शेहन ना बहार ना विस्तारों इल्ले के आउटसकर्समा बनावा मावे छें हिल स्टीशनों पना प्रकाना घरों माटे सारा डिस्टिनीशन छें सिन्या लिविंग होम ए 55 वर्ष की तेना थी वधू उमरना लोकोना रहवा मादे होई छें कितला के साउमा आ उमर 50 वर्ष होई शके छें जोके तमे कोई पन उमरे रिटार्मेंट होम खरीदी शको छें परन्तु तमे तेमा 55 वर्ष पछें शिफ्ट थे शक्षों त्या सोधी तैने भाड़े मुकी शकाई छें रेग्योलर हाउसिंग नी सर्खामडी मां सवथी मोटो तफावत सिनियाल लिविंग होम मां फैसिलीटी नो छें घर ने एविरिते डिजाइन करवां मावे छें जे थी व्रुद्ध व्यक्ति तेमा राखे लिए दरिक वस्तू सुती सररता थी पहुंची शकें एक्टिव सीनियर लिविंग कम्यूनिटी में पच पंच साल से उपर के लोग पर्मनेंट रेसिदेंस की तरह रहते हैं उनके बच्चे उनके फ्रेंड्स उनके रेलेटिव्स को हम इंकरेज करते हैं कि वह आ करके उनको विजिट करें शॉट स्टेज में रहें बट वो पर्मनेंट रेसिदेंस की तरह प्रोजेक्ट में नहीं रहें सेनियर लिविंग होम से जूना ओल्ड एज होम इटले के वृत्ताश्रम तरीके ना जूँँँँँँग जवरुद अने इकलवाया लोको खराब परिस्तति मा रहता हाता आजना रिटामेंट होम्स वैभवी कॉंपलेक्स छें जमा फूड, हाउस्किपिंग, हेल्थ केर अने सेक्यूरिटी नो खास धियान राखवा मावे छें अमा डाइनिंग इतले के भूजन, मेड अने क्लेनिंग सर्विस, घर अने कॉमन इरियामा नौन स्लिप टाइल्स, होल्डिंग बार अने रैम, ग्रोसरी स्टोर, धार्मी सडो जिवा के मंदीरों अने टैरस गार्डन जेवी सुवी धाव मड़े छें मेडिकल, वालनेस अने अक्टिविटी सर्विस विशिवाद करिये तो अम्बुलेंस, बेजिक क्लीनिक, योग अने मेडिटीशन सैंटर, सिनियर सिधिजन फ्रेंडली हेल्थ क्लब अथवाद जीन, डैटीशन अने नुट्रिशनिस्ट सर्विस अने थिएडर जेवी स्कूर्टी और सेसे टीवी मॉनीटरिंग धतू रहे छें, दरेक प्रोजेक मां सुवीधाओ अलग-अलग होई शुके छें एक्टिव सीनियर लिविंग उन लोगों के लिए सबसे ज्यादा सूटबल है जो इंडिपेंडेंट, सिक्योर, हैसल फ्री लाइफ जीना चाहते हैं और साथ ही नई होबीज, नई स्पोर्ट्स, नई फ्रेंड्स बनाने की इच्छा है। भारत मां दक्षनी शहर बैंगालूरू, चैननाई, हैद्रबाल अने कोईबन तूर सिन्या लिविंग होम ना केंद्र छें। त्यार पचे पस्ट्रीम अने उत्तरिय शहरों नो नंबर आवे छें। आतेजीना कारणों सुखध हवा मान सारी कनेक्टिविटी अने सारी हेल्थ केर सेभावू छें। सिन्या लिविंग प्रोजेक्स मां दक्षनी शहरों नी भागिदारी सित्ते टकाती वधुहाई छें। तमनी तमाम मेटू शहरों मां एकली के मेटो पॉलिटीन शहरों मां रिटार्मेंट होम मड़ी जशें। आमा दिल्ली, NCR, मुंबाई, चैनने, पूने अने तनी नजीकना हल स्टीशन जिवाके लवासा, जैपूर, कोईबंतूर, बांगलोरू अने हैदरबाद नों समावेश थाय छें। दहरादून, रिशिकेश, भोवनेश्वर, अमदवाद, भोपाल अने वडूत्रा मास्तिन या लिविंग होम्स तमी जोई शगो छों। आवा घरों देशना अन्यग्णा शहरों मां पंच्छें। कस्टमर्स को अपना इसमें निवेश करने से पहले कई चीजों पर ध्यान देने की आवशक्ता है। उसमें सबसे महत्वकून डेवलपर का बैग्राउंड चेक है। प्रोजेक्स में क्या-क्या सुविधा दी जा रही है। उसको समझना की आवशक्ता है। और मोस्ट इंपोर्टेंट सीनियर लिविंग का जो एहम किरदार निभाता है वो पोस्ट हैंडिंग ओवर मेंटेनेंस। मेंटेनेंस पसिलिटी और मेंटेनेंस का बैग्राउंड चेक उस प्रोजेक्स का जरूर करें। फिर ही आप उसमें निभेश करें। जहां तर लीगल आंगल रहा। उसके लिए रेरा रेजिस्टर्ड हो प्रोजेक्स, अच्छे बैंक्स के का क्लियरंस हो उस पे होमलोन का। अगर ये दो बेसिक चेक कर लेते हैं, तो जेनरली प्रोपर्टी की लीगल डॉकुमेंट शुटी निभेश। ऐ शीटिका सेनिया लिविंग होम्स नी किममाँ 4 लाक्ती शरू ठायी छे अने एक करो रुपया सुधी जायी छेώ प्रोजेक्स नाल लोकेशन आने तेमा मर्नारी सुविथाओना हिसाबे नक्की करवामा आवे छाँ जो तमे पड़ मोकेशनी जे व्रितावस्तामा तमाम सुख सुविथाओ अने आराम साथे एक्टिव लाइफस्टाईल इचोछो तो तमारा माटे Senior Living Home योग्य विकल बनी शक्या छाँ तमे आवा गर खरिद्वा माटे बैंक लॉन पन लई शको छो रिचामेंट होम खरिता पहला तेमा मर्नारी सर्विस पर खास नजनाखो तमारी जरुरियाती तमाम फैसिलीटी होवी जोईये रियलास्टेज साथे संकडायला निश्नातों नो मानवू छे क्यामनारा समयमा आवा घरोनी पहुझ टिया टूमा हाशन अने नाना शेर्व सुधी पण हाशन आवाज इंट्रेस्टिंग वेडियो जवा माटे आप मरिनाई गुजराती नी यूटूब चैनल ने सब्सक्राइब करी शको छो साथे ज रेड आइकन बटन दबाव जो इटलूज नहीं मरिनाई गुजराती ना फेस्बूक पेज दे पणा आप लाइक करी शको छो आने ट्वीटर आने इस्ट्रग्राम आप बंदे ने फॉलो करवानू ना भूलता कारण के समझ छे तो सहज छे झाल सकता कारण कारण कराण दो